मेरे YouTube channel mathswithshahidansari में आप सभी का स्वागत है। आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि सबसे पहले आप तक मेरे आने वाले वीडियो पहुंच सकें। आज हम देखेंगे कक्षा नौवीं वार्षिक परीक्षा 2019-20 का पेपर गणित का, जो कि जिसमें प्रश्न क्रमांक एक सही विकल्प चुनकर लिखिए पूछा गया था। और इसमें पहला प्रश्न था बहुपद x की घात पाँच ऋण चार एक्स की घात दो धन दो में बहुपद की घात होगी। तो बहुपद की घात आप देख रहे हैं यहाँ पे अधिकतम पाँच है, इसलिए इस बहुपद की घात पाँच होगी। सी आंसर ऑप्शन सही है इसका। इसके बाद अगला प्रश्न दिया गया था इसमें कि एक्स की घात दो ऋण एक्स धन चार में एक्स का गुणांक है, तो यहाँ आप देख रहे हैं एक्स का गुणांक ऋण एक है, अतः सी ऑप्शन सही है। इसके बाद तीसरा प्रश्न पूछा गया था विकल्प में सही समीकरण एक्स ऋण दो बाय बराबर चार का एक हल है, तो यहाँ हम संतुष्ट करके देखते हैं समीकरण को, तो चार शून्य से ये समीकरण संतुष्ट हो जाता है, अर्थात सी ऑप्शन सही है इसका। यदि चौथा प्रश्न, यदि दो एक्स ऋण तीन बराबर पाँच तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। हम यहाँ पे पक्षांतर करके मान ज्ञात करेंगे तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही आता है हमारा। इसके बाद प्रश्न क्रमांक पाँच, दो सिक्कों को एक साथ उछालने पर कम से कम एक चित आने की प्रायिकता, तो सिक्के को उछालने पर चित आने की प्रायिकता आप देखते हैं, दो सिक्के उछालते तो अधिकतम परिणामों की संख्या इसमें चार होती है और तीन चित आते हैं, अर्थात तीन तरीके से हम चित ला सकते हैं, तो अनुकूल प्रकार इसके तीन हो जाते हैं, तीन बटे चार इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया था, दिए गए विकल्पों के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पे विकल्प दिए गए थे एक्स धन दो का शून्य, तो दो ऋण दो विकल्प में से एक चुनना था, ऋण दो इसका सही आंसर है। मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो जीरो होते हैं। इसके बाद नौ की घात एक बटे दो, अर्थात इसको हल करने पर हमारा तीन प्राप्त हो जाता है। और इसके बाद चौथा प्रश्न, पी ई धन पी ई बार बराबर एक होता है। अगला प्रश्न था कि शंकु का आयतन इसमें से चयनित करना था, तो एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर है शंकु का आयतन होगा। इसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया था, एक शब्द अथवा वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला प्रश्न था इसमें रैखिक समीकरण में चर की अधिकतम घात कितनी होती है, तो एक होती है। इसके बाद तीन ऋण दो चतुर्था किस चतुर्थांश में स्थित है, तो हम देखते हैं धन और ऋण का चिन्ह चतुर्थ चतुर्थांश में आता है, अर्थात इसका आंसर चतुर्थ सही है। इसके बाद दो तीन चार का समांतर माध्य पूछा गया था, दो तीन चार का, तो हम इसको सरल कर लेते हैं, दो तीन धन चार बटा तीन, अर्थात यहाँ पे आ जाता है हमारा नौ बटे तीन, अर्थात इसको सरल करने पर तीन आंसर सही है। इसके बाद चौथा प्रश्न पूछा गया था प्रायिकता का अधिकतम मान होता है, तो प्रायिकता का अधिकतम मान एक होता है। अगला प्रश्न था सौ घात के एक पदी का उदाहरण दीजिए, तो यहाँ पे एक्स घात सौ यह एक पदी का उदाहरण होगा। इसके बाद प्रश्न क्रमांक चार जिसमें आप देख रहे हैं सत्य सत्य लिखिए, तो करणी पाँच एक परिमेय संख्या है तो ये कथन असत्य है, चूँकि करणी पाँच एक अपरिमेय संख्या है इसलिए कथन असत्य होगा। प्रत्येक पूर्ण संख्या एक पूर्णांक होती है, अगला प्रश्न था तो सत्य है ये कथन। इसी प्रकार से पूर्ण अपने भाग से बड़ा होता है तो ये भी सत्य है। और चौथा प्रश्न था इसमें वर्ग अंतराल दस पंद्रह में दस वर्ग की उच्च सीमा है तो यहाँ निम्न सीमा है, अतः यह कथन भी असत्य है। और अंतिम प्रश्न पूछा गया था घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर सिक्स स्क्वायर होता है तो ये कथन पूरी तरह से सत्य है। इसके बाद आप देख रहे हैं सही जोड़ी पूछी गई थी, इसमें कॉलम ए में ऋण पाँच धन दो तो ये इस तरीके से ऋण तीन होगा। इसके बाद दो बटे सौ को हम दशमलव शून्य दो लिख सकते हैं और ऋण चार और ऋण तीन का गुणा बारह होता है। इसी प्रकार से शून्य दशमलव एक बराबर होता है एक बटा दस और एक बटे तीन बराबर दो बटे छः के होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे दो नम अंक वाले पूछे गए थे छठवें प्रश्न से, तो दो अंक वाले प्रश्नों में पहला प्रश्न था एक बटे दो तीन और दो बटे तीन के बीच दो परिमेय संख्याएं, तो यहाँ पे पहली संख्या हम एक बटे दो कोष्टक में ए धन बी वाले सूत्र से निकाल सकते हैं, एक बटे दो होगी और दूसरी संख्या पाँच बटे बारह होगी। इस तरीके से अगला प्रश्न था एक बटे करणी दो का हर का परिमेयकरण, तो ये करणी दो का हमने आंसर हर में गुणा करके आंसर निकाल लिए करणी दो बटे दो। अगला प्रश्न सातवां दो अंक के लिए बिंदु चार तीन का भुज और कोटि, तो चार भुज है और कोटि तीन है, तो इस तरीके से आंसर यह सही होगा। अगला प्रश्न अथवा में दिया गया था कि कार्तीय तल में बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज क्षैतिज रेखा अर्थात एक्स अक्ष होती है और ऊर्ध्वाधर रेखा अर्थात वाई अक्ष होती है। इस तरीके से दो अंक का यह प्रश्न पूछा गया था निर्देशांक ज्यामिति से। अगला प्रश्न प्रश्न क्रमांक आठ, कुछ आंकड़े दिए गए थे, इसमें बहुलक का मान ज्ञात करना था। हमने देख रहे हैं यहाँ पे चौदह की सबसे अधिक ज़्यादा आवृत्ति हो रही है, चार बार आवृत्ति हो रही है, अतः इसका बहुलक चौदह होगा। फिर इसके अथवा में पूछा गया था कि निम्न आंकड़ों के माध्य ज्ञात कीजिए, तो हम प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की कुल संख्या से सभी प्रेक्षणों को योग कर लेते हैं, पैंसठ आ जाता है और पाँच से भाग देने पर हमें तेरह आंसर प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार से दो अंक वाले प्रश्न क्रमांक नौ में भी पूछा गया कि एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल नब्बे वर्ग सेंटीमीटर, इसकी एक भुजा की लंबाई तीस सेंटीमीटर हो तो इस भुजा की सम्मुख भुजा से दूरी शीर्षलंब ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है आधार गुणित ऊंचाई, अर्थात यहाँ से ऊंचाई हम ज्ञात कर लेंगे, अर्थात शीर्षलंब यानी नब्बे बटे तीस बराबर तीन सेंटीमीटर इसका शीर्षलंब होगा। अगला प्रश्न इसी के अथवा में पूछा गया था कि निम्न आकृतियों में से कौन सी आकृति एक ही आधार एक ही समांतर रेखाओं के बीच में स्थित है। तो पहली आकृति स्थित है, यहाँ पे आधार डीसी है और समांतर रेखाएं ए बी और डीसी होंगे। अगला प्रश्न दो अंक का परिमाप ज्ञात करना था, सभी को हमने जोड़ दिया पाँच एक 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 और चार को, तब हमें प्राप्त हो गया तेरह इकाई के बराबर। इसके बाद इसके अथवा में प्रश्न पूछा गया था एक तीन बटे चार और एक बटे चार का योग ज्ञात कीजिए, तो यह प्रश्न ब्रिज कोर्स पे आधारित थे, जिसमें हम देख रहे हैं इसको जोड़ने पर चार बटे चार अर्थात एक प्राप्त हो जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया था तीन अंक के लिए प्रश्न क्रमांक ग्यारह दशमलव आठ बार को पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए और पी और क्यू पूर्णांक है, क्यू बराबर नहीं है शून्य के। तभी हम इसमें मान लेते हैं यहाँ पे और आप देख रहे हैं इसका हल इस तरीके से हम ज्ञात कर लेते हैं तो x बराबर आठ बटे नौ प्राप्त हो जाता है, ये p बटे क्यू के बराबर होगा। इसके अथवा में पूछा गया था कि एक बटे करनी पाँच धन करनी दो का हर का परिमेयकरण कीजिए, तो हमने यहाँ पे हर का परिमेयकरण करे और इसका आंसर लिया है करनी पाँच ऋण करनी दो बटे तीन। इसके बाद समीकरण दो एक्स धन वाई बराबर सात के कोई दो हल लिखिए तो एक्स बराबर जीरो पर हम निकाल सकते हैं वाई का मान सात होगा। इसी तरीके से वाई का मान वाई का मान जीरो पर एक्स बराबर सात बटे दो होगा। इसके अथवा में प्रश्न पूछा गया था कि का मान ज्ञात कीजिए, एक्स बराबर दो वाई बराबर एक, तब यहाँ पे समीकरण में एक्स और वाई का मान रख देंगे तो के का मान निकल जाएगा सात। इसके बाद तीन अंक में ही तेरहवां प्रश्न पूछा गया था कि आकृति में एक्स वाई जेड के मान ज्ञात कीजिए, तो हम देख रहे हैं यहाँ पे आकृति में एक्स वाई जेड के मान किस तरीके से ज्ञात कर रहे हैं। यहाँ पर वाई का मान होगा 135। इसके बाद हम देख रहे हैं कि कोण ए आर पी और कोण ए आर क्यू बराबर एक सौ अस्सी अंश, तब यहाँ से एक्स का मान 135 अंश निकल जाता है। एक और दो से यहाँ पे एक्स और वाई बराबर होंगे, इस अतः यहाँ पे कोण जेड बराबर हम 180 में से माइनस कर देते हैं, तब 45 अंश हमें प्राप्त हो जाता है। इस तरीके से हम ज्ञात कर लेते हैं। इसके अथवा में पूछा गया था कि आकृति में कोण एस पी आर बराबर एक सौ पैंतीस अंश, कोण क्यू पी पी क्यू टू बराबर एक सौ दस अंश, तो कोण पी आर क्यू ज्ञात कीजिए। तो ये पी आर क्यू ये इस कोण को हमें ज्ञात करना था। हम देख रहे हैं यहाँ पे ये रैखिक युग्म है जिसका मान एक सौ अस्सी अंश के बराबर होता है। तब यहाँ से क्यू पी आर बराबर हम निकाल लेंगे, एक सौ अस्सी अंश में से एक सौ पैंतीस को घटा के पैंतालीस अंश निकल आएगा। इसके बाद टी क्यू आर बराबर हम देख रहे हैं कोण क्यू पी आर धन कोण पी आर क्यू बाह्य कोण है, अतः इसका हल हम निकालते हैं पी आर क्यू बराबर एक सौ दस ऋण पैंतालीस अर्थात पैंसठ अंश। अब इसके बाद चौदहवां प्रश्न आप देख रहे हैं कि एक चतुर्भुज के कोण के अनुपात दिए गए हैं, तो अनुपात ज्ञात होने पर हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल 360 अंश होता है। उसमें हम मान लेते हैं दस एक्स, तेरह एक्स, सात एक्स और छः एक्स। तो क्रम से कोणों को हमने मान लिया यहाँ पे और हल कर दिए एक्स का मान दस रखते हुए, तो ये प्रत्येक कोण हमें ज्ञात हो जाता है। इस प्रकार से इसके अथवा में प्रश्न क्रमांक चौदह में तीन अंक का क्वेश्चन पूछा गया था, समांतर चतुर्भुज के कोई तीन गुण लिखिए, तो यहाँ पे गुण लिखे हुए हैं। इसके बाद प्रश्न क्रमांक पंद्रह में किस चतुर्थांश में स्थित है बताना था, तो ये द्वितीय चतुर्थांश में होगा, ये तृतीय में और ये चतुर्थ में और पाँच ऋण छः चतुर्थ चतुर्थांश।
एक तीन प्रथम में और पाँच ऋण छः चतुर्थ चतुर्थांश में स्थित होगा। इसके अथवा में प्रश्न पूछा गया था कि निम्न बिंदुओं को कार्तीय तल में प्रदर्शित कीजिए तो यहाँ पे कार्तीय तल में यहाँ पे प्रदर्शित कर दिए अपन ने तीनों बिंदुओं को और इस तरीके से इस प्रश्न को हल करना था। इसके बाद चार अंक वाले प्रश्नों की बात करते हैं तो चौदह, सोलह प्रश्न में प्रकार की सहायता से तीस अंश के कोण की रचना करनी थी तो हम साठ अंश का कोण बनाते हुए और इस प्रकार से इसका अर्धक निकाल लेते हैं, तीस अंश के कोण निर्मित हो जाता है। इसके बाद त्रिभुज एबीसी की रचना कीजिए, ये पूर्व में भी ये प्रश्न पूछा गया है, इसको आप देख सकते हैं। इसके बाद प्रश्न क्रमांक सब सत्रह में सांग प्रायिकता पर आधारित प्रश्न था कि सांख्यिकी के बारे में विद्यार्थियों का मत जानने के लिए 200 विद्यार्थियों का संरक्षण किया गया, सर्वेक्षण करने पर यहाँ पे हम देख रहे हैं पसंद करते हैं विद्यार्थियों की संख्या 135 और नहीं पसंद करते पैंसठ है, तो इसकी प्रायिकता पसंद करने वालों की एक सौ पैंतीस बटे दो सौ और सांख्यिकी पसंद नहीं करते उसकी पैंसठ बटे दो सौ, इसको कैंसिल करके और आप हल कर सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न इसके अथवा में जो कि तीन वर्षों से लगातार आ रहा है कि एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबाज द्वारा खेली गई तीस गेंदों में से छः बार चौका मारती है, चौका न मारे जाने की प्रायिकता क्या होगी, तो एक में से हम छः बटे तीस को माइनस करते हैं, चार बटे पाँच आंसर निकल आता है। इसके बाद अठारहवां प्रश्न हम देख रहे हैं कि चतुर्भुज ए बी सी डी में ए सी बराबर ए डी है और ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है, तो त्रिभुज ए बी सी समान सर्वांगसम होगा त्रिभुज ए बी डी के। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने इसको सिद्ध कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। और इसके बाद प्रश्न क्रमांक 18 का ही अथवा प्रश्न पूछा गया था कि त्रिभुजों की सर्वांगसमता की कसौटियाँ लिखी है, तो ये चारों कसौटियाँ दी गई हैं, इस प्रकार से इसका आंसर देना था। प्रश्न क्रमांक 19 दिया गया था कि सिद्ध करो कि ये पूर्व पिछले वर्ष में भी पूछा गया था यह प्रश्न, वृत्त की बराबर जीवाएँ केंद्र पर बराबर कोण आंतरित करती हैं, तो इसको इस तरीके से प्रूफ करना था। अगला प्रश्न इसके अथवा में देख रहे हैं, आकृति में कोण एबीसी बराबर 69 अंश और एसीबी बराबर इकतीस अंश है, तो कोण बीडीसी का मान ज्ञात करना था। इस कोण का मान हम ज्ञात करना चाहेंगे तो कोण बीडीसी बराबर कोण बीएसी के, क्योंकि एक ही जीवा पर यदि कोण निर्मित होते हैं तब यहाँ पे कोण बराबर होते हैं। इससे हम लिखते हैं त्रिभुज एबीसी में कोण ए धन बी धन सी बराबर 180 अंश, अर्थात अंतः कोणों का योगफल 180 अंश होता है। यहाँ से कोण ए का मान हम निकाल लेते हैं, 80 अंश निकल आता है, जिससे हम बाह्य कोण बराबर होते हैं। यहाँ पे एक ही जीवा पर बने कोण बराबर होते हैं, तब यहाँ पे बीडीसी बराबर 80 अंश हो जाता है। अगला प्रश्न आप देख रहे हैं प्रश्न क्रमांक 20, इसको हल करने पर आठ सौ तिरपन आ जाएगा और एक दशमलव दो पाँच और शून्य दशमलव तीन पाँच को जोड़ेंगे तो एक दशमलव छः शून्य प्राप्त हो जाएगा। अगला प्रश्न इसके अथवा में योग करने के लिए दिया गया था दस बटे सात और तीन बटे पाँच का, इसका हल इकहत्तर बटे पैंतीस आ जाता है। इसके बाद हल कीजिए ब्रिज कोर्स पर आधारित गुणा और भाग के प्रश्न एक सौ पैंसठ में तेईस का गुणा करने पर और भाग देने पर दो सौ एक प्राप्त हो जाता है। इसके बाद इसके अथवा में डेसिमल के प्रश्न दिए गए थे, एक बटे सौ को हम दशमलव शून्य एक लिख सकते हैं, पच्चीस बटे एक हज़ार को दशमलव दो पाँच शून्य दो पाँच लिखा जा सकता है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक बाईस, बाईस में आप देख रहे हैं कि गुणनखंड ज्ञात करना था दो एक्स स्क्वायर धन सात एक्स धन तीन का, तो ये इस तरीके से हमने गुणनखंड निकाल लिया, दो एक्स धन एक एक्स धन तीन। अब इसके बाद इसके अथवा में प्रश्न दिया गया था कि उपयुक्त उपयुक्त सर्वसमीका का प्रयोग करके ऋण दो एक्स धन तीन वाई धन दो जेड का स्क्वायर का प्रसार कीजिए। तो ये प्रसार के लिए सूत्र हम जानते हैं, इसके आधार पे हमने यहाँ मान रखे और इसका प्रसार निकाल दिया। चार एक्स स्क्वायर धन नौ एक्स स्क्वायर धन चार जेड स्क्वायर ऋण बारह एक्स वाई धन बारह वाई जेड ऋण आठ जेड एक्स। तो ये इस तरीके से इसको सरल करना था। इसके बाद प्रश्न क्रमांक तेईस, तेईसवें प्रश्न में आप देख रहे हैं कि इसका सरल करके आलेख खींचना था, तो यहाँ पे हमने बिंदु निकाल लिए, इसके निर्देशांक ज्ञात करते हुए यहाँ पे निर्देशित करते हुए इस सरल रेखा का आलेख खींच दिए हैं। इसके बाद ये प्रश्न तीन साल से कंटिन्यू आ रहा है। पहले किलोमीटर का किराया आठ रुपये है, उसके बाद बीच की दूरी, बाद की दूरी के लिए प्रति किलोमीटर किराया पाँच रुपये। तब इसके लिए समीकरण लिखना था, तब हम इस तरीके से समीकरण लिख देते हैं। तब समीकरण हमें हल करने पर पाँच एक्स ऋण वाई बराबर ऋण तीन प्राप्त हो जाता है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक चौबीस, चौबीसवें प्रश्न में आप देख रहे हैं एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना था जिसकी दो बजाय आठ सेंटीमीटर ग्यारह सेंटीमीटर है, तो जिसका परिमाप बत्तीस सेंटीमीटर। तो देख रहे हैं आप कि परिमाप ए धन बी धन सी, अर्थात यहाँ से सी का मान निकाल लेते हैं हम, तेरह निकल आएगा। इसके बाद हम परिमाप निकालेंगे, एस का मान सोलह निकल आएगा और फिर हम त्रिभुज का क्षेत्रफल हीरोन के सूत्र से करनी S, S minus S minus B, S minus C रखेंगे, तो सरल करने पर हमें आठ करनी तीस वर्ग सेंटीमीटर प्राप्त होगा। इसके बाद आप देख रहे हैं इसके अथवा में पूछा गया था कि एक त्रिभुजाकार पार्क एबीसी में 120, 80 और 60 मीटर क्रम से हमने एबीसी मान ली है, तो यहाँ से हम परिमाप निकाल लेते हैं। परिमाप 125 आ गई, इसको हल करने पर हमें तीन सौ पचहत्तर करनी पंद्रह वर्ग सेंटीमीटर प्राप्त हो जाता है। अब हम देख रहे हैं इसके बाद अगला प्रश्न है कि पच्चीसवां प्रश्न, आया चित्र हमें बनाना था, यहाँ पे अंक दिए गए थे और इसके विद्यार्थियों की संख्या, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरीके से आयत चित्र हम निर्मित कर लेते हैं। इसके बाद इसके अथवा में जो प्रश्न पूछा गया था, ये प्रश्न भी बहुत सरल था। इसमें हमको माध्य, माध्यक और बहुलक ज्ञात करना था, आंकड़े दिए गए थे। इसको हम चाहें तो पहले आरोही क्रम में जमा लें, तो पहले तो माध्य ज्ञात कर लें, कुल प्रेक्षणों के एक बटे प्रेक्षणों कुल संख्या से दो दशमलव आठ और माध्यक का सूत्र एक बटे दो एनवा पद धन एन बटे दो धन एक पद से हम निकाल लेंगे, यहाँ पर तीन निकल आएगा माध्यक। इसके बाद बहुलक सबसे अधिक आवृत्ति तीन की है चार बार, इसलिए तीन इसका बहुलक होगा। इस प्रकार से हमने यहाँ पर माध्य, माध्यक और बहुलक की गणना कर ली। इसके बाद हम देख रहे हैं छब्बीसवां प्रश्न जो कि पूछा गया था किसी शंकु की तिर्यक ऊंचाई और ऊंचाई क्रम से इक्कीस सेंटीमीटर अट्ठाईस सेंटीमीटर इसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो हमने यहाँ पे आर स्क्वायर बराबर H square minus H square के सूत्र से मान ज्ञात कर लिए आर का, और फिर शंकु के आयतन के सूत्र में हमने मान रखे और हमें आयतन ज्ञात हो गया सात हज़ार पाँच सौ छियालीस घन सेंटीमीटर। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर लेंगे इसे। इसके बाद इसके अथवा में जो प्रश्न पूछा गया था, आप देख रहे हैं कि इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले में वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो यहाँ पे टू पाई आर स्क्वायर से निकालेंगे सत्ताईस सौ बहत्तर वर्ग सेंटीमीटर और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल थ्री पाई आर स्क्वायर से निकालेंगे इक्यावन सौ अट्ठावन वर्ग सेंटीमीटर। इस तरीके से ये प्रश्न पत्र में पाँच अंक के प्रश्न पूछे गए थे। अंतिम प्रश्न था ये।